नमस्कार दोस्तों, Art Visual art में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्राचीन भारतीय कला के प्रमुख केंद्र के बारे में और जिसमें हमारा आज का विषय है एलोरा की गुफा। तो आइए हम जान लेते हैं एलोरा की गुफाओं के बारे में विस्तार से। एलोरा की गुफाएं। एलोरा महाराष्ट्र राज्य में औरंगाबाद से 29 किलोमीटर तथा अजंता से 135 किलोमीटर दूर स्थित है। एलोरा का स्थानीय नाम बैरुल है। ऐसा माना जाता है कि राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम के काल में बड़ी बड़ी पहाड़ियों को काट कर ये गुफाएं बनाई गई थी। इसमें विशाल आकार वाली मूर्तियां तथा चट्टानों को काट कर विशाल आकार के मंदिरों का निर्माण भी किया गया था। मंदिरों के कुछ प्रमुख भाग हैं जो आगे इस प्रकार से हैं। पहला भाग है गर्भगृह है, दूसरा पश्चिम की ओर का द्वार, तीसरा नंदी गृह है और चौथा है अहाते के चारों ओर की छतें। आइए अब हम इनको विस्तार से थोड़ा थोड़ा जो है जान लेते हैं। सबसे पहले है गर्भगृह। गर्भगृह वह मंदिर का वह स्थान होता है जहाँ पर मुख्य मूर्ति रखी जाती है जिसकी पूजा की जाती है, तो उसे गर्भगृह कहते हैं। दूसरा है पश्चिम की ओर का द्वार, यानी कि गर्भगृह में कई बार पश्चिम की ओर द्वार बनाया जाता है, तो इस तरह से ये इसका दूसरा भाग हो जाता है। तीसरा है नंदी गृह, यानी कि नंदी के लिए एक विशेष गृह है। चौथा है अहाते के चारों ओर की छतें। अहाते का मतलब होता है छज्जा। छज्जा यानी कि बरामदे के चारों ओर की जो छतें होती है उसे कहते हैं। तो ये है मंदिर के कुछ प्रमुख जिनके बारे में हमने जाना। तो आइए अब हम एलोरा गुफा को एक बार देख लेते हैं। राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम ने इस एलोरा गुफा का निर्माण करवाया था। इस गुफा का निर्माण नवीं शती से लेकर बारहवीं शती के मध्य में हुआ माना जाता है। इस प्रकार 900 वर्षों तक इस एलोरा में कार्य होता रहा है। एलोरा बौद्ध, ब्राह्मण यानी कि हिंदू तथा जैन तीनों धर्मों का पावन त्रिवेणी है। यहाँ कुल चौंतीस गुफाएं हैं, जिसमें एक से लेकर बारह तक यानी कि बारह गुफाएं वह बौद्ध गुफाएं यानी कि बौद्ध धर्म से संबंधित है और तेरह से उनतीस यानी कि जो सत्रह गुफाएं हैं वह ब्राह्मण यानी कि हिंदू धर्म से संबंधित और तीस से लेकर चौंतीस गुफाएं जो कि कुल पांच गुफाएं हैं ये जैन गुफाएं यानी कि जैन धर्म से जिसे संबंधित माना जाता है। एलोरा का सर्वाधिक प्रमुख भगवान शिव का कैलाश मंदिर है जो गुफा संख्या सोलह में स्थित है। इसका निर्माण राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम द्वारा करवाया गया था। यह कैलाश मंदिर द्रविड़ शैली में निर्मित है। तीन सौ फीट लंबे तथा पचास फीट चौड़े एक विशाल पर्वत को काट कर इसका निर्माण किया गया था। इस गुफा में तीस लाख लोगों ने कार्य किया था। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर के मध्य में एक शिवलिंग स्थापित है। इसके निकट ही नंदी का मंडप तथा पार्वती, गणेश, रुद्र, चंद्र और सप्त मातृका के छोटे छोटे मंदिर हैं। मंदिर के अंदर पौराणिक गाथाओं के सुंदर चित्र तथा शिव, पार्वती, नंदी, महालक्ष्मी, इंद्र आदि की प्रतिमाएं हैं। एलोरा की बत्तीसवीं गुफा इंद्र सभा के नाम से भी जानी जाती है। एलोरा को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल सन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में घोषित किया गया था। नेक्स्ट बात करते हैं इसके प्रसिद्ध गुफा मंदिरों के बारे में। तेरह से उनतीस तक की गुफाएं जो हिंदू धर्म एवं संस्कृति को उजागर करने वाली है वह इस गुफा मंदिर में स्थित है। इसमें हिंदू शास्त्रों के देवी देवताओं का समावेश है। ब्राह्मण हिंदू गुफा की गुफा संख्या पंद्रह में दशावतार का मंदिर है जिसका निर्माण दंती दुर्ग द्वितीय के काल में हुआ था। गुफा संख्या चौदह रावण की खाई, गुफा संख्या इक्कीस रामेश्वर मंदिर तथा गुफा संख्या सोलह कैलाश मंदिर जिसमें ध्वजस्तंभ भी है, है। एक बार फिर से मैं इन मंदिरों को आपको सीक्वेंस में बताती हूँ कि गुफा संख्या चौदह जो है वो रा, रावण की खाई के नाम से जानी जाती है। गुफा संख्या पंद्रह दशावतार मंदिर और गुफा संख्या सोलह कैलाश मंदिर जिसकी ऊंचाई एक सौ तैंतालीस फीट लंबी, इक्कीस फीट चौड़ी और सौ फीट ऊंची है और गुफा संख्या इक्कीस जो कि रामेश्वर मंदिर के नाम से विख्यात है।
अब हम जैन धर्म की प्रसिद्ध गुफाओं के बारे में बात करें तो जैन धर्म की गुफाएं 30 से लेकर 34 गुफाएं यानी कि पाँच, कुल पाँच गुफाएं हैं, जिसमें से तीसवीं गुफा को हम छोटे कैलाश के नाम से भी जानते हैं और बत्तीसवीं गुफा इंद्र सभा के नाम से जानी जाती है और तैंतीसवीं गुफा जो संख्या है वह जगन्नाथ गुफा के नाम से जानी जाती है। तो इस तरह से इन अनेक नामों से इन गुफाओं को जाना जाता है। इन गुफाओं का मूर्ति निर्माण नौवीं शती से बारहवीं शती के मध्य किया गया है। जैन धर्म यानी कि दिगंबर संप्रदाय से संबंधित यह मंदिर माना जाता है। इन गुफाओं की भित्तियों में पार्श्वनाथ और महावीर तीर्थंकरों की मूर्तियां बनाई गई हैं। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का टॉपिक एलोरा गुफा के ऊपर। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को पसंद आया होगा। दोस्तों, मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं आपको इजी से इजी वे में बहुत सारी जानकारी उपलब्ध कराऊं, इसीलिए मैं नोट्स अपने आप खुद बनाती हूँ कई बुक्सों को पढ़ के। तो अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऊपर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं जब भी कोई अपनी नई नोटिफिकेशन डालूंगी तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का टॉपिक। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक में अपने नेक्स्ट नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।